गाइस गुरी इवनिंग वेलकम बाक टू अनदर डे एन अनदर ये छोटा सा ब्लॉग है लेकिन बहुत इंपोर्टेंट ब्लॉग है गाइस मैं सोच रहा था कि जब मैं बाइक लेने को जाता हूँ मैंने जब प्रायरेटईस किया था तो सबसे बड़ा प्रायरेटीज था ऐलोय विल और स्पोक विल के बारे में मैंने विक्रम से पूछा था कि सर हमालाय में क्यों आपका ऐलोय विल नहीं होता है अलोय विल का benefit ये क्या है कि वो आपका TUELESS टायर हो सकता है और कभी भी tire puncture होता है तो आप उसको utilize कर सकते है हिमालाय में आप alloy wheel नहीं डाल सकते है आपको spoke wheel डालना है तो यह वालाय में मैं आपको बताओंगा क्यों आप हिमालाय में नहीं डाल सकते हैं काई सबसे बड़ी बात यह है कि आप समझ लो, alloy wheel में क्या होता है कि आप तभी लगा सकते हो जब आपकी suspension आपका normal है आपको cruising करना हो City right के लिए alloy wheel best है alloy wheel का सबसे बड़ा जो demerit है वो है आप उसको लेके off-roading नहीं कर सकते हो alloy wheel को लेके आप नहीं जा सकते हो में mountains पे, potholes पे भी जाओगे तो वो आपका break हो जाएगा crack लग सकता है और एक बर crack हो गया alloy wheel में तो आपको पूरा tire चेंज करना पड़ेगा पूरा आपको socket, wheel socket चेंज करने पड़ेगी तो इसलिए Royal Infield ने हिमालाय पे clearly instruction दिया हो है कि alloy wheel is not allowed and not for the off-roading तो इसलिए कभी भी आप नहीं देखोगे कि हिमालाय बाइक में आपका alloy wheel होता है but same चीज आप इदी spoke wheel देखते हो spoke wheel आपके सब जगा पे आप classic में देखते हो because वो city right के लिए permanent है और आप उसको लेके आप हिमालाय पे भी जा सकते हो कहीं पे भी जा सकते हो ले लदा कभी भी कुछ भी कर सकते हो इसलिए आप spoke wheel आप हमेशा हिमालाय में देखोगे आप alloy wheel नहीं देखोगे और एक चीज बट लास्क नॉट दलचाहूंगा हमारे meteor में भी आपका alloy wheel है spoke wheel नहीं है इसका मतलब क्या होता है कि आप definitely meteor को लेके आप off-roading मत कीजिए because वो alloy wheel है आपका यदि by chance आपका यदि crack हो जाता है wheel में आपके पूरे सब कुछ चले जाएंगे so it's a big task so only benefit is that meteor आपका cruising bike है city rights के लिए बहुत अच्छा है but definitely I would not suggest you guys take that to ले लदाक और कहीं पे भी जहां पे भी आपके roads आपके कच्छे हो पके ना हो flat road meteor is the best but when it comes to the off-roading don't take that bike because आपके उसमें alloy wheel sorry spoke wheel नहीं लगे है so आप समझ गयो क्यों spoke wheel और alloy wheel में major difference क्या है आप यदि नए हो चैनल पे please चैनल को like और subscribe करना मत भूलना और इस तरह के content में आपके लिए लाता रहूंगा बहुत ही important content था तो मैंने सोचा कि आप लोगों से share करते हूं goodnight see you bye bye